क्या आपने बिना पेट्रोल डीजर और लेक्ट्रिसिटी के गाड़ियों को चलते देखा है जवाब शायद नहीं ही होगा क्योंकि हर कोई कह सकता है कि ऐसा कैसे हो सकता है लेकिन ये दुनिया चमतकार और आश्यरियों से भरी है भारत में ऐसी कई जगें हैं कि लोग अपनी दातों तेले उनिया दबाने पर मजबूर हो जाते हैं ऐसा ही एक भारती अजूबा है जब मुकश्मीर की लेह स्थिमा में थित एक चमतकारिक पहाड़ी का जिसे लोग मैगनेटिक हिल कहते हैं जब मुकश्मीर के लधाक शेत्र के लेह में एक ऐसी पहाड़ी है जिसे मैगनेटिक हिल के नाम से जाना जाता है सामानी तोर पर पहाड़ी की फिसलन पर वाहन को गेर में डाल कर थड़ा किया जाता है अगर ऐसा नहीं किया जाए तो वाहन नीचे की ओप लड़क कर खाई में गिर सकता है इस रहस्त में पहाड़ी पर गाड़ियां तेल से नहीं बलकि अपने आप चलती है इस पहाडी के आसपास अगर कोई रात को अपनी गाड़ी खड़ी कर दे तो सुबह तक उसे अपनी गाड़ी ही नहीं मिलेगी ये कैसे होता है अब तक ये रहसे ही बना हुआ है आश्यर ये तो तब होता है जबकि वाहन मीची की ओर नहीं जाकर खुद बाखुद उपर की ओर जाने लगता है यही तो इस पहाडी का चमतकार है कि वाहन लगभग 20 किलो मेटर प्रिती घ्रटी की रफ्तार से उपर की ओर चणने लगता है दूसरा चमतकार ये कि ना सिर्फ गाडियां बल्कि आस्मान में उनने वाले जहाज थी इस पहाडी के गुरुत्वा कर्षन से बच नहीं सकते कोई इसे गुरुत्वा कर्षन शक्ती कहता है तो कुछ इसे सिर्फ एक प्रहम मानते हैं लेकिन अपतक इस पहाडी करह से सुलजाया नहीं जा सका है इस पहाडी के उपर से उडान भर चुके कई पालिट्स का दावा है कि यहां उडान भरते समय हवाई जहाज में कई जटके महसूस होते हैं हवाई जहाज को पहाडी की चुंबकिये शक्ती से बचाने के लिए जहाज की रफ्तार बढ़ा दी जाती है हारा कि कुछ लोगों का मानना है कि इस पहाडी के आसपास की शेत्री सनरचना रिष्टी भ्रम जैसा महौल पैदा करती है जिसके नीची की ओर नुढक्ती वीवस्तू ओपर की तरफ चर्थी दिखाई देती है वेज्ञानिकों के अनुसार गुरुद्वारा पठार साहिप के निकट इस्थिति स्हिल में गजब की चुम्ब की ये ताकत है यही नहीं इसका मैगनेटिक क्लीम भी काफी बड़े शेत्र तक प्रभाविक तरता है अगर स्हिल की चुम्ब की ताकत का परेक्शन करड़ा हो तो किसी वाहन के इंजन को बंद करके वहां खड़ा कर दे वो बंद वाहन धीरे-धीरे पहाड़ी की चोटी की ओर खुद भी खिसातना शुरू कर देता है वैज्यानिकों का मानना है किस पहाड़ी में चुम्ब की शक्ती है जो गाड़ियों को करीब 20 किलोमीटर प्रती घंटे के रफ्तार से अपनी ओर खींच लेती है इसलिए से मैगनेटिक हिल कहा जाता है इस मैगनेटिक हिल को ब्रेविटी हिल के नाम से भी जाना जाता है माना जाता है किस पहाड़ी पर गृत्वा कर्शुन का नियम फेल हो जाता है नुर्थ्वा कर्शुन के नियम के अनुसाद अगर हम किसी वस्तु को धलान पर छोड़ दें तो वो नीची की तरफ लड़केगी लेकिन चुमकिये पहाड़ी पर ऐसा नहीं होता यहां हम किसी कार को अगर गियर में डाल कर ठोड़ दें तो कार ढलान पर नीची की ओर ना जाकर उपर की ओर चखती है यहां पर किसी तरल पदार्थ को भी बहाने पर उपर की तरफ बहता है परुड़ पर नाकर उमिन पर नाकर उन्याब। झाल झाल